कॉफी मिश्रन बनाना एक बड़ा चम्मच कॉफी पाउडर पेस्ट बनाने के लिए देड़ बड़ा चम्मच पानी मिलाएं तरल मिश्रन बनाना आधा कप गरम दूद देल छोटा चम्मच सिर्का मिला ले इसे पांच मिनट के लिए आराम दे एक तिहाई कप तेल एक चोथाई कप पाउडर चीनी अच्छे से मिलाएं कॉफी मिश्रन डालें अच्छे से मिलाएं एक तिहाई कप चोकलेट सिर्प अच्छे से मिलाएं आटा और बेकिंग एजेंट मिलाना एक कप गेहूं का आटा शानो आधा छोटा चम्मच नमक शानना जारी रखें अच्छे से मिलाएं हलका गाड़ा पेस्ट बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा दूद मिलाएं एक चम्मच एनों के साथ एक चम्मच दूद या फिर आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा चम्मच बेकिंग सोड़ा अच्छे से मिलाएं केक पकाना एक सौस पैन को तेल या मक्खन से ग्रीस कर लें बर्तन के आकार में बेकिंग पेपर इसे फिर से ग्रीस कर लीजिए बैटर को सौस पैन में डालें व्यवस्थित करने के लिए टैप करें गर्म तवे पर रखें और ढखकर धीमी मध्यम आंच पर पकाएं पकाएं जब तक आप ऐसा नहीं कर सकते केक को डेमोल्ट करना इसे डेमोल्ट करें कागज हटाओ इसे पल्टो आईसीट बनाना दो तीन बड़ी चम्मच मलाई शानो जाली के उपर से चीज हटा दो देर छोटा चम्मच पावडचीनी ब्लेड लगाएं इसे मिलाने के लिए चौपका इस्तिमाल करें एक चौथाई छोटा चम्मच वेनिला एसिंस मिलाएं केक की आईसिंग करना इसे पल्टो धागे से केक को दोग शेतिज भागों में काटें उपर का भाग हटाएं आईसिंग फैलाएं अब उपर को इसके स्थान पर रखें चोकलेट सीर्प फैलाएं इसे दस मिनिट के लिए फ्री जमें रखें इसे दस मिनिट के लिए फ्री जमें रखें